नमस्कार फ्रेंड्स, मेरी यमी रसोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत इजी तरीके वाली चना मसाला लेके आई हूँ, जो पूरी पराठे चावल के साथ बहुत ही टेस्टी और यमी लगते हैं। जब सब्ज़ी से ऊब जाते हैं तो इस तरह की सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। तो आइए देखिए हम किस तरह से इस रेसिपी को तैयार किए हैं। बहुत इजी तरीके से, कोई ग्रेवी के लिए मसाला नहीं बनाना, बस केवल आप चना को पहले से भिगोइए, बाकी सारी तैयारी करने की कोई आवश्यकता नहीं है। बहुत इजी तरीके से इसे बनाएँगे। एक कुकर लेते हैं, कुकर में तेल डाल लेते हैं, जितना यूज करना चाहते हैं या तो जितना आपको चना डालना हो, और उसमें तेज़ पत्ता और जीरा डालते हैं। जब ये ब्राउन हो जाए तब तक वेट करते हैं। इसमें थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे, तो हमने हींग ऐड कर दिया है। जब ये ब्राउन हो जाए उसके बाद रफली चॉप किया हुआ प्याज डालते हैं। बहुत मोटा मोटा सा चॉप किया हुआ प्याज हम इसमें ऐड कर रहे हैं। कोई पिसा हुआ प्याज हम नहीं ले रहे हैं या पतला कटा हुआ प्याज नहीं ले रहे हैं, बस रफली चॉप किया हुआ प्याज ऐड कर रहे हैं। जब ये प्याज हल्का सा पारदर्शी हो जाए उसके बाद हम टमाटर को ऐड कर दे रहे हैं। दो टमाटर हमने यूज किया है इसमें, तो दो टमाटर के टुकड़े को इसमें डाल दे रहे हैं। अब इन दोनों को हम अच्छा से पकाएंगे, थोड़ा सा टाइम देंगे। ये हल्का सा बढ़िया मिक्स हो जाए इतना टाइम देना है। उसके बाद हम इसमें नमक डाल देते हैं। नमक के साथ ये और जल्दी पक के तैयार हो जाएगा। टमाटर और प्याज इस तरह का तैयार हो जाएगा, हल्का ब्राउन सा। अभी देखिए बहुत बढ़िया सा पक गया है और तेल भी अलग अलग सा होने लगा है। अब इसमें हम अदरक और लहसुन को कूटा हुआ डाल रहे हैं, जितना भी यूज करना चाहते हो उस तरीके से आप डाल सकते हैं। और दो चार पीस हम लहसुन साबुत ही ऐड कर रहे हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर। अब हम सारे मसाले को डाल देंगे इसके अंदर, सूखे मसाले को। धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, जितना भी तीखा रखना हो उस हिसाब से डालना है। इन सबको मिक्स करेंगे थोड़ा सा पानी डाल के और इस तरह का मसाला तैयार कर लेंगे। बिल्कुल देखिए मसाला तैयार है। अब जितना चना यूज करना है उस चना को हम डाल रहे हैं। तो एक बड़ा कप से हमने चना लिया है, तो उस चना को हम इसमें ऐड कर दे रहे हैं। उसके बराबर कहीं मात्रा में पानी डाल देते हैं। हमने इसमें सारे कुछ डाल दिए हैं। बस अब गरम मसाला बच गया है जो मैं लास्ट में डालूंगी। अब इसे बंद करते हैं और मीडियम फ्लेम पे तीन सीटी लगा लेते हैं। तीन सीटी के बाद देखिए इसे खोलते हैं और ये मज़ेदार बहुत ही बढ़िया सा चना मसाला हमारा तैयार हो गया। चना बिल्कुल पक गया है। एक दो बार हम चम्मच को तेज़ी से हिलाएंगे तो एकदम ग्रेवी और भी बढ़िया गाढ़ा हो जाएगा। तो देखिए इस तरह का चना मसाला हमारा है बिल्कुल। इसमें गरम मसाला भी ऐड कर देते हैं और ये बहुत ही इजी तरीके वाला हमारा चना मसाला है। आप इसे कम ग्रेवी का या ज़्यादा ग्रेवी का किसी भी तरह से बना सकते हैं और इस आसान तरीके से आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत बढ़िया बन के तैयार होगा।
अब इसमें हम धनिया पत्ता ऐड कर देते हैं और ये बहुत ही टेस्टी यमी हमारा चना मसाला तैयार हो गया। देखिए, ऐसा लग ही नहीं रहा है कि इसकी ग्रेवी की तैयारी हमने पहले से नहीं किया था और अचानक से बनाना पड़ा। तो ये हमारा चना मसाला परफेक्ट बन गया है। आप ज़रूर बनाएँ और मेरे चैनल को सपोर्ट करें। धन्यवाद डियर फ्रेंड्स।